Hello friends, welcome to cook with Pragati Vishwa और मैं हूं Pragati Vishwa. तो चलिए देखते हैं क्या है खास आज के वीडियो में। तो आज हम बनाएंगे ये फ्लफी सा दिखने वाला street style eggless omelet जो बनेगा बिना अंडे के, लेकिन ये इतना बढ़िया है कि आपको इसे खा के मज़ा आ जाएगा क्योंकि बाहर से क्रिस्पी होता है और अंदर से एकदम सॉफ्ट। तो देर किस बात की है, करते हैं शुरू से शुरू। तो रेसिपी की शुरुआत करने के लिए सबसे पहले लेंगे वन फोर्थ कप मैदा और वन फोर्थ कप हम लेंगे बेसन। इसी के साथ इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून अदरक लहसुन का क्रश। आप चाहें तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं और अगर आपको लहसुन पसंद नहीं तो सिर्फ अदरक का पेस्ट भी आप इस रेसिपी में यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा डालेंगे हम बारीक कटी हुई हरी मिर्च एक टेबलस्पून और साथ ही इन सारी चीज़ों को कर लेंगे मिक्स थोड़े थोड़े से पानी को डालकर। इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स करके इसका एक लम्प फ्री बैटर प्रिपेयर कर लेंगे। ध्यान रखिएगा कि इस बैटर में गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए और ये बैटर बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए, तो ये इस तरह से मीडियम थिक होना चाहिए। आप देख सकते हैं, ना बहुत पतला ना बहुत गाढ़ा। इसके बाद इसमें हम डालेंगे कुछ वेजिटेबल्स। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे प्याज। तो तीन से चार टेबलस्पून प्याज डाला है हमने रफली चॉप करके। क्योंकि आज हम बना रहे हैं street style, इसलिए मैं इसमें प्याज डाल रही हूँ। अगर आप प्याज नहीं खाते तो आप इसे बिना प्याज के भी बना सकते हैं। इसके साथ ही इसमें हम डालेंगे आलू। एक उबले हुए आलू को मैंने डाल दिया है बारीक बारीक काट के। तो ये है करीब तीन से चार टेबलस्पून उबला हुआ आलू। अगर आप प्याज लहसुन नहीं खाते तो उसके बिना इस रेसिपी को बना सकते हैं और अपनी पसंद की जो भी सब्जियां आप चाहें इस रेसिपी में यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद इसमें हम डालेंगे नमक स्वाद के हिसाब से। साथ ही इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर हल्के से फ्लेवर के लिए। ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ मैं क्योंकि इससे इसका कलर ख़राब हो जाता है, तो इसलिए आप भी थोड़ा सा ही लाल मिर्च डालेगा। इसके अलावा दो टेबलस्पून मैं इसमें डाल रही हूँ शिमला मिर्च, एक अच्छे से क्रंच के लिए। और इसके बाद इसमें जाएगा बारीक कटा हुआ हरा धनिया दो टेबलस्पून। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया है, बैटर रेडी है ऑलमोस्ट। तो डालेंगे इसमें एक टीस्पून बेकिंग पाउडर और इसे फटाफट से मिक्स कर लेंगे। इसे मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं कि हमारा जो बैटर है ना तो वो बहुत पतला है ना बहुत गाढ़ा है, तो बिल्कुल इसी तरह से हमारे बैटर को हल्का सा थिक होना चाहिए। बैटर रेडी है तो फटाफट से गैस की तरफ चलते हैं।
अगले स्टेप के लिए गैस पर एक पैन को रखेंगे और इसमें डालेंगे एक से दो टेबलस्पून देसी घी। आप चाहें तो घी की जगह पर बटर भी यूज़ कर सकते हैं, पर देसी घी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। वैसे इस स्टेज पर ध्यान रखिएगा कि आपका पैन बहुत गर्म नहीं होना चाहिए, इसे हल्का सा ही गुनगुना होना चाहिए। अदरवाइज जब हम बैटर डालेंगे तो एकदम से ये पक जाएगा और हमें ऐसा नहीं करना है। इसलिए जो पैन है वो नॉन स्टिक यूज़ कीजिएगा और पैन हल्का सा ही गुनगुना गर्म हो, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो हमारा घी मेल्ट हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे हमारा बैटर। बैटर डालने के बाद इसे हम हल्का सा स्प्रेड कर लेंगे। ध्यान रखिएगा कि इस बैटर को हमें बहुत पतला स्प्रेड नहीं करना है, इसे हल्का सा ही स्प्रेड कर दीजिएगा ताकि ये इवन स्प्रेड हो जाए। बस ऐसा ही हमें रखना है। इसके बाद इसमें हम डाल रहे हैं टमाटर ताकि एक अच्छा सा फ्रेश सा फ्लेवर इसमें आ सके। आप चाहें तो टमाटर ना भी डालें। साथ ही थोड़ी सी ग्रीन चिली सॉस डाली है और थोड़ा सा मैंने इसमें रेड चिली सॉस भी यूज़ किया है ताकि एक अच्छा सा खट्टा मीठा तीखा सा टेस्ट आ सके। तो थोड़ी थोड़ी सी सॉसेस यूज़ की हैं, आप अपनी पसंद की सॉसेस डाल सकते हैं। और साथ ही हमने इसमें डाला है चीज़। आप प्रोसेस या मोज़रेला कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसे पकाएंगे लो फ्लेम पर ही करीब एक से दो मिनट तक इस साइड से। तो इसे पकाने के लिए हमने इसे ढक दिया है और एक से दो मिनट बाद जब हमारा चीज़ थोड़ा सा मेल्ट हो जाएगा और नीचे से ये थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाएगा तब हम इसे चेक करेंगे। करीब दो मिनट हो चुके हैं। इसे एक साइड से पकते हुए आप देख सकते हैं चीज़ मेल्ट हो चुका है और आप देख सकते हैं कि हमारा जो ऑमलेट है कितना फ्लफी हो चुका है। तो बस इसे अब हम फोल्ड कर लेंगे इस तरह से। इस पर अच्छे से घी लगा देंगे ताकि ये अंदर से भी अच्छी तरह से पक जाए और थोड़ा सा क्रिस्पी भी हो जाए। तो बस अब हम क्या करेंगे, इसे कर लेंगे हम सावधानी से उठाकर फ्लिप ऐसे। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया सा कलर आया है, इस तरफ से पक गया है। तो बस इसे ढकेंगे और इसे दो मिनट और पकाएंगे धीमी आंच पर ताकि अंदर तक अच्छी तरह से सिक के पक जाए। तो आप देख सकते हैं दो मिनट हो चुके हैं, अच्छी तरह से ये पक चुका है। तो गैस को ऑफ और इसे करेंगे हम गर्मा गर्म सर्व। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया सा फ्लफी हमारा ऑमलेट तैयार हो गया है, वो भी बिना अंडे के। तो इसे आप अपनी पसंद की चटनी या सॉस के साथ गर्मा गर्म सर्व करें, इंजॉय करें और हाँ, अपने एक्सपीरियंसेस मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।